किसानवाई नमस्कार हम खड़े हैं धान के एक खेत में जिसमें सीधी बिजाई की गई है धान की यह हमारी एक नई किस्म है पूसा 1850 जिसमें की जो जोका रोग यानि ब्लास्ट की बिमारी बिल्कुल नहीं लगती है उसी के लिए संभा मस्तूरी जो बहुत प्रचलित किस्म है उसका सुधार करके इसको बनाया गया है इसकी बुआई 18 जून को की गई थी और धान की सीधी बिजाई हम लोगों ने तर बतर विदी से की थी पहले खेत में पानी लगाया था पानी लगाने के बाद बतर आ गया उसके अच्छी तरह से जुताई करके पाटा लगा करके और फिर सीधाल से बुआई कर दी थी लेकिन हुआ कि उसके तुरंद बाद बरसात हो गई, बरसात होने से पपड़ी जम गई थी खेत में उससे अंकुरन में दिक्कत आ रही थी तो हम लोगों ने उसमें दुवारा पानी लगाया था इसके बाद इतना बढ़ियां अंकुरन हुआ जैसा कि आप फसल देख रहे हैं इसमें कहीं कोई गैप नहीं है तो जब हम धान के सीधी विजाई के प्रबंधन की बात करते हैं तो इसमें इस बात का बहुत ध्यान रखना है कि अगर इस तरह की कभी इस्तिती पैदा हो जाती है तो आपको तुरंत निड़े लेना पड़ेगा कि क्या आपको करना है इसके अलावे पौधों की संख्या परियाप्त हो जैसे हम रुपाई जब करते हैं तो प्रती स्क्वार मीटर करीब हम 33 पौधे बरकड़ार रखते हैं तो उसी तरह से पौधों की संख्या अगर सीधी विजाई में हमको बरकड़ा रखनी है तो कर एक बार जैसे माली जंकुरण ठीक नहीं होता है तो उसमें जब बुआई के बाद फसल करीब 25-30 दिन की हो जाती है उसमें फुटाव हो जाता है तो उसमें खेत में पानी लगा करके और ऐसी जगों पे जहां पे कल्ले फूटे वे उन पौधों को उखाड करके और दुबारा उनकी रुपाई कर दीजिए तो इसे जो खेत में गैफ है वो पूरा भर जाएगा और आपकी पैदावार बहुत अच्छी आएगी अब इसमें इस खेत को देख करके कोई भी आदमी ये नहीं कह सकता है कि ये धान की सीधी विजाई की गई है या इसमें धान की रुपाई की गई है इतना बढ़िया इसमें पौधों की संक्या पूरे छेतर में में इंटेन है इस बार पंजाब में करीब 6 लाख हेक्टेयर शेतर फल में धान की सीधी विजाई की गई उसी तरस हरियानाय में भी और इससे आपका सीधा फायदा है एक तो जो स्रम की बचचत होती है करीब 3000 रुपे के आसपास रुपाई का खर्चा बचता है पानी की बचत 35 प्रचत के आसपास होती है और इससे जो है हमारा वातावरान के उपर भी इसका सकरात्मक पहाव पड़ता है कुछ समस्याएं हैं धान की सीधी विजाई में जैसे खर्पतवार नियंतरन उससे बड़ी चुनौती है और इसके लिए बुआई के तुरंत बाद बहतर घंटे के अंदर पेंडी मितलीन का शिड़काव किया जाता है और करीब जब फसल 20-22 दिन के हो जाती है तो उसमें हम नामनी गोल्ड का शिड़काव करते हैं इससे नियंतरन पुरा अच्छी तरह से हो जाता है अब जब फसल आपकी 35-40 दिन की हो गई है तो इसमें जो समस्याएं हैं उसमें मुकरूब से आपका पत्ती लपेट और तनाच्छी दक ये दो कीट आते हैं इनका नियंतरन आपको करना है और इसके अलावे जो फंफूद जनित बिमारीया है और खासकर इस किसमें तो मुकरूब समस्याएं हैं जो आने वाली हैं यह देखिए यह लक्षण जो है यह पत्ती का जूलसा रोक का है जिसमें कि आप देख रहे हैं कि जो बीच का सीरा है पत्ती का वहां से सूखना शूरू होता है किनारे सूख जाते हैं और इस प्रकार से यह नीचे की तरफ बढ से करीब 200 लिटर पानी में डालकर करें तो इसका नियंतरन हो जाएगा और इसके प्रबंधन के लिए दूसरी जो सबसे जरूरी बात आपको करनी है वो यह है कि खेत में पानी थोड़ी देर के लिए आप निकाल दें खेत को सुखा रखें और नत्रजन खादों का प्रियो आपको जो है कई दवाएं हैं जिसमें की टेकनिकल अगर हम बात करें तो क्लोरंटी यानि प्रोल और यह कई नामों से आती है फर्टेरा कास्को पदान केल्डान इस तरह की और दवाएं इसमें आती है जिनका शिड़का आप कर सकते हैं करीब 4 kg दवा प्रती एकड के हिसा इसका प्रियोग कर सकते हैं करीब 30 ml दवा 200 लिटर पानी में घोल करके इसका छिड़काओ करें तो इससे भी नियंतरन होता है अगर हम बात करें जोंका रोग की यानि ब्लास्ट की और इसके साथ साथ सीथ ब्लाइट की तो उसके नियंतरन के लिए आपको एजाक्सी स्ट् पानी में घोल करके छिड़काओ करें तो इसका अच्छी तरह से नियंतरन हो जाएगा और साथ ही साथ जो एजाक्सी स्ट्रबीन है उसको टेवी कुना जोल के साथ मिला करके फॉली क्लोर एक दवा आती है जो कि 300 ml दवा अगर 200 लिटर पानी मिला करके साथ छिड़काओ कर झाल